काले चने खाने से हमारे शरीर पर क्या असर पड़ता है? दोस्तों, ये चने हमारे शरीर के लिए कितना लाभदायक होता है, ये तो आप सभी को पता ही होगा। लोग इसे तलकर या फिर सब्जी बनाकर खाना बेहद पसंद करते हैं। तो दोस्तों, आइए जानते हैं चना हमारे शरीर के लिए कितना फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, चने को हम किसी भी तरह से खाएँ तो ये हमारे शरीर के लिए फ़ायदेमंद ही साबित होते हैं। लेकिन अगर चने के ज़्यादा फ़ायदा चाहिए तो इसे रात के समय पानी में भिगोकर सुबह खाली पेट खाना चाहिए, जो कि हमारे शरीर में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में एनर्जी प्रदान करेगा। काले चने में calcium, magnesium, carbohydrate, iron, protein, vitamin जैसे और भी कई गुण शामिल होते हैं। ऐसे में हम जब सुबह सुबह पानी में भीगा हुआ चना खाते हैं तो ये हमारे शरीर में एनर्जी प्रदान करती है। एक्सरसाइज या जिम करने वाले लोगों के डाइट में चना सबसे पहले शामिल होता है। इसे हर रोज खाने से हमारे शरीर की ताकत पहले के मुकाबले बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। हमारे शरीर की सभी हड्डियाँ मजबूत होने लगती हैं, स्टेमिना में सुधार आने लगता है। आज के जनरेशन के लोग अनहेल्थी डाइट बहुत ज़्यादा खाते हैं, जिससे कि उन्हें हमेशा कमजोरी महसूस होती है। ऐसे में अगर वो व्यक्ति अपने डेली लाइफ में चने को शामिल कर लेता है तो फिर वो अपने शरीर के सभी कमजोरी को दूर कर सकता है। लेकिन जब हम तला हुआ चना खाते हैं तब चने में से कुछ पौष्टिक तत्व नष्ट हो जाते हैं, पर वही चना जब हम पानी में भिगोकर सुबह के समय खाते हैं तो ये ज़्यादा फायदा करती है। जो व्यक्ति हर रोज चना खाते हैं वो थकान, कमजोरी, हार्ट प्रॉब्लम, ब्लड प्रेशर जैसे बीमारियों से बहुत दूर रहते हैं। इसके अलावा चना हमारे पेट में होने वाली गैसें और पाचन शक्ति को भी मजबूत रखता है। जो लोग अपना वेट कम करना चाहते हैं लेकिन वो अपनी भूख पर कंट्रोल नहीं कर पाते, उनके लिए चना और भी ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि क्या कच्चा चना खाने से हमारे बॉडी पर कुछ नुकसान तो नहीं होगा। तो दोस्तों, अगर आप किसी भी तरह का वर्कआउट, रनिंग या फिर जिम जाते हैं तो फिर उनके लिए कच्चा चना पचाना बहुत ही आसान होता है, क्योंकि लगातार एक्सरसाइज करने और चने खाने से उनकी पाचन शक्ति बहुत ही मजबूत हो जाती है। लेकिन अगर कोई व्यक्ति बिना एक्सरसाइज के चना खाना चाहता है तो फिर वो एक मुट्ठ चने से शुरू कर सकता है, क्योंकि शुरुआती में उसकी पचाने की क्षमता उतनी नहीं होगी जिसे कि वो कच्चे चने को अच्छे से पचा सके। और वो ज़्यादा चना खाता है तो उसे खाना ना पचने और पेट में गैस जैसी समस्या हो सकती है। लेकिन अगर वहीं वो चने को अच्छे से चबा चबा कर खाते हैं तो उन्हें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी और वो अपने इच्छा अनुसार चने को खा सकते हैं। और दोस्तों, अगर हम 100 ग्राम या 200 ग्राम चनों के साथ एक गिलास दूध ऐड कर लेते हैं तो ये हमारे सेहत के लिए और भी ज़्यादा फायदेमंद साबित होगी। तो दोस्तों, आपने अपने डाइट में चने को ऐड किया है या नहीं, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें।